दोस्तों नमस्कार, मैं उर्मिला शर्मा, रायपुर छत्तीसगढ़ से Urmila Garden चैनल से आप सभी मित्रों का स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों हम बनाएँगे आज नया वीडियो और ढेर सारी जानकारी देंगे आपको।
दोस्तों राम राम। आज दीपावली का सुबह है और थोड़ा सा लेट हुआ, लेकिन मैं उठ तो गई थी पर लेट हुआ। दोस्तों मैं जैसा कि आप लोगों को बताती हूँ, ये चौलाई भाजी जो है दूसरे पौधों को दबा देती है। तो आज मैं इनको उखाड़ूँगी, ना कि तोड़ूँगी, और उखाड़ कर इसको तोड़ लूँगी और जड़ को डाल दूँगी खाद बनने के लिए। तो बहुत सारे, सब बहुत सारे कंटेनर को इसने दबा दिया है दोस्तों। ये देखिए, तो इसको मैं उखाड़ लूँगी क्योंकि ये होते रहती है, मुझे बोने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती इसको। कभी-कभी बोती हूँ, लेकिन ये बोने के पहले ही ढेर लग जाती है। एक पोई भी हो गई है, देखिए पोई का भी यही हाल है कि मेरे घर में जगह-जगह पोई हो जाती है। पोई के दाने गिरते हैं, फिर ये जगह-जगह हो जाती है। हर चीज़ को दबा देती है दोस्तों ये, हर हर जिस कंटेनर में रहेगी ना उसको फिर वो दबा देगी। इसको मैं आज कोशिश करूँगी कि उखाड़ ही लूँ इनको। भी देखिए कितनी सुंदर हुई है, लेकिन अभी क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा फिर ना कोई भी चीज़, कोई कोई इसकी जड़ें भी अच्छी नीचे तक जाती हैं जल्दी। चलिए तो इसी तरह से ये देखिए, कल हमने फिर, कल हमने वेजिटेबल नहीं तोड़ा था सुबह, फिर हमने पालक, मेथी, धनिया ये सब हमको लगा, फिर हम तोड़े, लेकिन कोई और तोड़ने आया तो वीडियो मैं बनाती हूँ, बाकी लोग जो है ऐसे ही तोड़ लेते हैं। लाल भाजी एक बाहर आ गई, कोई बात नहीं, डाल देंगे उसी में। देखिए ना दोस्तों कैसे पूरे कंटेनर को हर जगह दबाती है, जबकि मैं इसको उखाड़ते रहती हूँ। चने में भी, इसमें भी, सॉरी इसमें भी, तो इनको सबको मैं, ये देखिए कितनी सुंदर हुई है ना ये, लेकिन कितना कितना बड़ा बड़ा जड़ दबा दिया है। लहसुन भी एक बेचारी मेरी बाहर आ गई इसके चक्कर में भाजी के।
<laughs> देखिए कितना सारा। फिर भी एक दो रह गई हैं उनको मैं, लेकिन फिर भी मैंने क्लीन किया, साफ़ किया, इनको हटाया। इनकी सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन कोई भी चीज़ एक लिमिट तक ही अच्छी लगती है ना। पूरे पौधों को अगर यही यही दबा देगी तो फिर और क्या होगा। ये देखिए इतना सारा। तो अब चलते हैं दोस्तों ऊपर की छत पे कुछ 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 तोड़ेंगे। अब इस पालक को आप देखिए, जितना तोड़ती हूँ मैं उतना ही ये तेज़ी से और ग्रो करता है। देखिए बारिश का पालक है दोस्तों, बरसात के टाइम का, अभी का नहीं है ये। तो दोस्तों अब हम तोड़ेंगे पालक। हमारे पालक की खूबसूरती तो देखिए, पहले हम आपको दिखा दें, इसके बाद हम हार्वेस्ट करेंगे। तो इसको हम कहाँ रख दें, इसको रख देते हैं डलिया को हाथ में ये। <laughs> तो दोस्तों अब हम तोड़ेंगे पालक। कितना सुंदर लग रहा है, खा नहीं पा रहे हैं दोस्तों हम, इतना ज़्यादा हुआ है। और लोग, लोगों का सवाल रहता है कि हम तो गमले में जो है सब्जी थोड़ी खा सकते हैं, गमले की गोभी से नहीं बोलूँगी भाई, राजनीति हो जाएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया हुआ है पालक। इसका तो मैं आपको दिखा रही, ये देखिए पत्ते देखिए कितने सुंदर, कितने हेल्दी है ना। तो तोड़ेंगे पालक थोड़ी सी, चौलाई भाजी हो गई है। इसको तोड़ने में बड़ा मज़ा आता है, लेकिन अब कितना खा लें, तोड़ तोड़ के रखूँगी तो फिर। ये देखिए दोस्तों, अगर आप पालक उगाते हैं ना तो ये आपको मतलब एक महीने में हार्वेस्ट इसको आराम से कर सकते हैं। एक बार उगाने के बाद इसको आप कई बार हार्वेस्ट कर सकते हैं। बस इनके पत्तों को तोड़ते रहिए और ये आपको मिलता रहेगा, उखाड़ना नहीं है इसको। तो ये इस तरह से होगा दोस्तों। थोड़ी इसकी साफ सफाई, पुराने पत्तों को उखाड़ के तोड़ कर फेंक दीजिए और नए पत्तों को हार्वेस्ट कर लीजिए। इस तरह से आपको ये मिलता रहेगा। देखिए कैसे मुट्ठा भर भर के रखने का इसको जगह नहीं है, इसलिए यहाँ रखा।
तो आज मैं अब थोड़ा तोड़ ही लेती हूँ इसको, क्योंकि जब तक आप नहीं तोड़ेंगे तो इसमें से नए पत्ते फिर उतने अच्छे नहीं निकलते और अच्छे निकलेंगे। जितना आप इसको हार्वेस्ट करेंगे ना दोस्तों, उतना अच्छा ये और ग्रो करता है। धनिया, पालक, ये ऐसी चीज़ें हैं जितना तोड़ेंगे ना ये इतना अच्छा और ग्रो करेगा। तो इनको कहने का मतलब कि तोड़ते रहा करिए। अब चूँकि मेरे पास ज़्यादा है, कई कंटेनर में है, तो मैं कितना तोड़ूं और कितना खाऊं, तो इसलिए हमारा बचा रह जाता है। देखिए बहुत ज़्यादा था। देखिए एक पेड़ उखड़ गया, कोई बात नहीं, बहुत है। तो दोस्तों ये हमने ढेर सारी तोड़ ली पालक। अब हम चलते हैं दूसरी जगह। तो दोस्तों ये हुई है हमारी और भाजियाँ जो हुई हैं, भिंडी वगैरह भी ऐसे तोड़ने लायक हो रही हैं। ये देखिए ये, लेकिन अभी भिंडी कम है, फल रही है लेकिन अभी थोड़ी कम है। दोस्तों तोड़ने लायक तो हमारी प्याज भाजी भी हो गई है। सरसों अभी तोड़ा था एक दिन, चने की भाजी बनाई थी। तो दोस्तों हम थोड़ी सी ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, मूलियाँ ताजी ताजी। ये देखिए दोस्तों, और किसमें हुआ है ये, फ्रूट कंटेनर में। तो इतने में नहीं होगा, और जो अच्छी है थोड़ी और ले लेते हैं। हाँ ये अभी मैं और उगाऊंगी दोस्तों, हमारे कंटेनर खाली हो रहे हैं। शुरू में उतने कंटेनर खाली थे नहीं, लेकिन फिर भी हमने बहुत उगाया है। एक और यहाँ से ले लेते हैं, ये हो गई। ऐसे हमको जितना ज़रूरत रहता है हम तोड़ते रहते हैं, लेते रहते हैं और बस चलते रहता है। ये देखिए इसकी भाजी भी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। अब चूंकि मेरे पास इतना है हर चीज़ कि मैं किसको खाऊं और किसको ना खाऊं। अब ये लाल भाजी देखिए, हल्की सी फूल आ गई है। अब इसको मैं सोच रही हूँ कल तोड़ लूँगी, क्योंकि अब इतना है कि एक साथ कितना खा सकते हैं बताइए।
दोस्तों, कल पूजा के लिए हमने अपने यहाँ से ही कमल का फूल लिया। बड़ी खुशी हुई। बच्चे बोले, मम्मी, हम कुछ भूल रहे थे, भूल रहे थे। फिर बोले, अरे कमल। हमने कहा, कमल तो ज़रूरी होता है। फिर हम छत पे आए और कमल का फूल यहाँ से तोड़ के लेके गए। तो थोड़ा थोड़ा सब कुछ उगाया हुआ है। और ये दोस्तों, मैं आपको दिखाना चाह रही थी कि हम बीन्स भी तोड़ रहे हैं। ये देखिए ये देखिए, बीन्स जो होती है ना, वो मीठी वाली अच्छी लगती है, फ्राइड राइस। और अच्छा गुच्छों में फली है ना दोस्तों, आपको दिखा रही हूँ मैं। खूब गुच्छों में फली है बीन्स हमारी। तो ये अंदर भी देखिए ना, ऐसे खूब फली है। अब नहीं दिखेगा पत्तों में, छोड़िए नहीं, जो नहीं दिखेगा। तो सेम भी हमारी तैयार हो रही है। ये देखिए, फल आने शुरू हो गए। और टमाटर में भी फ्रूटिंग शुरू हो गई है। कहीं पर तो देखा था मैंने। ये देखिए, ये ये फल है इसके। इसी तरह से हर पौधा जो है अपना टाइम से फलना शुरू हो जाता है। अच्छा मैं सोची वो कहाँ गया। <laughs> लौकी हमारी तोड़ने लायक है एक, अभी मैं देखती हूँ, हो सकता है मैं उसको तोड़ लूँ। और ये हैं हमारे अडेनियम, जो कि कोई कोई बुच्चे हैं और कोई कोई आ, ओ ये देखिए, ये देखिए फट गया ना, ये ये पूरी तरह से फट गया। अब इसको आज मैं हार्वेस्ट कर लूँगी दोस्तों। उड़ा तो नहीं, रस्सी बंधी है। तो दोस्तों इसी से मैं उगाऊँगी ढेर सारे छोटे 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 अडेनियम। देखिए इस तरह से, तो इसी से मैं उगाऊँगी ढेर सारे अडेनियम। तो आज एक काम मेरे को फिर मिल गया, मैं आज इसको तोड़ूँगी। ओ एक और पक गया, अरे वाह। आप लोग बोलेंगे कि देखती नहीं क्या। ये देखिए, अच्छा हुआ ये बंधा नहीं था और ये उड़ा नहीं। थोड़ा मौसम ऐसे है ना सीध वाला, इसलिए हल्का सा गीला था, इसलिए नहीं उड़ा। सूखे मौसम में ये सब उड़ जाता। तो दोस्तों आज मुझे मिले ये, अच्छा अभी बचा है ये, एक और है, ये भी है और उधर भी है। तो मेरे पास ढेर सारे सीड्स आए थे, जिसमें से ये देखिए आज मैं एक इसको हार्वेस्ट करी, एक इसको तोड़ लूँ और फिर इसके बीजों को निकाल के फिर एक काम मेरे को, मतलब समझिए अब काम मिल गया। तो मेरे को ये काम करना ही पड़ता है, क्योंकि मैं सीड्स नहीं रखती। सीड रखने से ना वो ख़राब होते हैं। और मैं आपको पालक दिखा रही हूँ। <laughs> छोटी सी जगह पे एक करेला भी आया है, लेकिन करेला हटाना पड़ेगा, इतने छोटे बर्तन में करेला नहीं होता है। जो बेल वर्गीय सब्जियां होती है दोस्तों, उनके लिए थोड़ा बड़ा कंटेनर और थोड़ी बड़ी जगह और ज़्यादा मिट्टी और ज़्यादा खाद की ज़रूरत होती है। और जो ये लीफी वेजिटेबल होता है, इसके लिए आप छोटे से बर्तन में भी थोड़ी सी मिट्टी डाल के अगर आप लगा देंगे पौधे, तो आपको आराम से मतलब उसमें से लीफी वेजिटेबल मिलेगा।
तो दोस्तों, मैं इंतज़ार कर रही थी, कुछ में सीड पॉट था प्रूनिंग के लिए, तो अब हो सकता है मैं इनको प्रून करूँ ताकि नेक्स्ट बार मेरे अच्छे ब्रूसी और अच्छे ये अडेनियम और अच्छे आएँ। तो दोस्तों, जो हमें ये सीड सीड पॉट मिले हैं, ये जो पके हुए, इस तरह से मैं ढेर सारे इनमें से अडेनियम तैयार करती हूँ। दोस्तों, होता क्या है कि अगर आप समझते हैं पौधों के बारे में तो आप एक पौधा लेके आइए और उसमें से ढेर सारे पौधे आप अपने आप तैयार कर सकते हैं इन चीज़ों से। जैसे ये हुआ स्नेक प्लांट, आप एक लेके आइए, इसके साइड साइड से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं, उनको आप यहाँ वहाँ लगाते रहिए, उगाते रहिए। अब जैसे ये होता है ना, ये जेट प्लांट, जेट प्लांट एक ही जेट प्लांट से आप हजारों जेट प्लांट, उसकी छोटी सी कलम अगर आप उगाते हैं तो वो छोटी सी कलम भी इत, इतना बड़ा भी अगर आप उगा देते हैं तो आराम से उसमें से जेट प्लांट पैदा हो जाएँगे हो जाएँगे। इसी तरह से अडेनियम का भी अगर आप एक पौधा लाते हैं, उसमें से जो सीड पॉट आता है वो सीड्स निकलते हैं, उसमें से आप ढेर सारे उगा सकते हैं। देखिए इसमें कितने सारे हैं, इनको मैं चाहूँ तो तीन चार जगह उगा सकती हूँ। ऐसे ये छोटे वाले स्नेक प्लांट होते हैं, इनके साइड से भी ऐसे निकलते हैं, आ, उनको भी आप उगा सकते हैं। ये है एक पर्पल कलर का पौधा, ये भी आ, ऐसी छोटे छोटे जो निकल रहे हैं ना, उसको आप दूसरी जगह रख देंगे तो वो हो जाएगा। इसमें भी ऐसे लगे हुए हैं और बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जिनमें से आप ढेर सारे पौधे, ये ये है स्पाइडर प्लांट, इसमें से भी मैं इसको छटाई करी हूँ, बहुत ज़्यादा हो गया था, इसमें भी इसे उगा सकते हैं। और ये वाला है, ये तो इसमें बीज होते हैं, सीड्स होते हैं, तो उसमें से आप उगा सकते हैं। तो इस तरह से मेरा कहने का मतलब है कि एक पौधा आप लेके आते हैं, उनमें से आप ढेर सारे पौधे बना सकते हैं। ये देखिए मेरा ये ये जो ये बना है ना, ये सब कलम का है और अच्छे मोटे मोटे हो गए हैं। और इनका बोनजाई भी बना सकते हैं दोस्तों, बहुत आसानी से ये बोनजाई का रूप ले लेता है जेट प्लांट। अब जैसे ये देखिए ना, ये इतना सारा ये जो हुआ है ना, और मैं ऐसे उखाड़ के लोगों को भी देती हूँ और यहाँ वहाँ रोपती भी हूँ, तो ये सारा कुछ मैंने सीड्स से तैयार किया है अडेनियम को। और ये साइड साइड में कहीं कहीं जो लगे हुए हैं ना जेट प्लांट, ये छोटा सा तोड़ के और आप कहीं भी इसको मिट्टी में दबा दीजिए, सिर्फ सिर्फ बालू में भी दबा दीजिए तो आसानी से। इनको बहुत ज़्यादा खाद और मिट्टी की ज़रूरत नहीं होती है इन पौधों को, और बहुत ज़्यादा देखभाल की भी ज़रूरत नहीं होती है। दोस्तों, कल मैंने हल्दी के कंटेनरों को खाली किया है, लेकिन हल्दी को मैंने निकाला नहीं है, लेकिन किस तरह से हल्दी हुई है आप देख लीजिए। तो इस तरह से आप भी कोशिश कर सकते हैं। करेले भी हमारे दोस्तों हार्वेस्ट करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मैं कर नहीं पा रही हूँ। देखिए, अच्छा कल फिर मुझे किसी ने कमेंट्स किया है, नाम तो याद नहीं आ रहा, कि आप कैमरा बहुत जल्दी चलाती हैं, हम चीज़ों को देख नहीं पाते हैं। और मैं खूब याद रखती हूँ कि हाँ मैं मानूँगी बात को और एक्सेप्ट भी करती हूँ, और फिर जब छत पे आती हूँ तो लगती हूँ नाचने लेके कैमरा, तो ये पता नहीं कैसे आदत छूटेगी, समझ में नहीं आ रहा है।
तो दोस्तों ये हमारे हैं टमाटर। मैं आपकी सलाह के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बोलती हूँ, लेकिन भूल जाती हूँ और भूलना नहीं चाहिए। करेले कितने हुए हैं दोस्तों, देखिए मैं आपको दिखाती हूँ धीरे से। पूरे करेले नहीं दिखा पाऊँगी, लेकिन फिर भी बहुत हुए हैं, बहुत हुए हैं वो अंदर तक। अब ये सब तोड़ने लायक हैं, देखे। और ये हमारी लौकी भी तोड़ने लायक है, कहीं कड़ी ना हो गई हो। लाल भाजियां तो ऐसी एक पेड़ भी कहीं हो गई हैं तो अच्छी बड़ी बड़ी हो गई हैं। दोस्तों बैगन वगैरह भी हमारा, ये तो मिर्ची है, इसमें भी कहीं कहीं चौलाई हो जाती है, फिर मेरे को उखाड़ना पड़ता है। तो ये हमारा बैगन भी अच्छा हो रहा है, फलना शुरू हो गया, इसको तोड़ूंगी मैं। लेकिन ऑप्शन बहुत है, बहुत है खाने के लिए। क्या क्या अभी ये तो ये बैगन है देखिए, अभी ये भी फलेंगे और ज़्यादा टाइम नहीं लगता दोस्तों। आपको लगता होगा कि हम कब उगाएंगे, कब खाएंगे, कब होगा, आपके सोच से भी जल्दी होगा। <laughs> आप उगाइए और आप बस सेवा थोड़ा सा करिए और ये हो जाएगा। मिर्चियाँ बहुत हो रही हैं, मैं एक्चुअली तोड़ ही नहीं पा रही हूँ। उगाती तो हूँ, शौक भी है, लेकिन फिर हार्वेस्ट भी करना पड़ता है, खाना भी पड़ता है। तो दोस्तों कितना सुंदर ऑर्गेनिक सब्जियां आप बताइए, मैं जेब में रख लेती हूँ। दोस्तों मैं आपको बताऊं, मैं अक्सर ऐसे कपड़े लेती हूँ जिनमें जेब हो, क्योंकि मुझे जेब की बहुत ज़रूरत पड़ती है। मतलब उस जेब में ना कुछ कुछ डला ही रहता है, तो इसलिए मैं बर्तन तो लाती ही हूँ, कुछ चीज़ें मेरी जेब में भी चली जाती हैं। तो इस तरह से दोस्तों हमारी मिर्ची है। और जिमीकंद के बारे में मैं आपको बता रही थी कि कल जिमीकंद खाते ही हैं, क्योंकि हमको इसके आ, इसके बहुत ही इसमें गुण होते हैं, फास्फोरस इसमें बहुतायत में पाया जाता है। तो हम एक बार अगर दीपावली के दिन इसको खाते हैं तो हमारी बॉडी को पूरे साल फास्फोरस की जो पूर्ति है ये करेगा। तो बड़े बुजुर्ग जो है ना, बहुत सारे नियम ऐसे बनाए थे जो हमारी सेहत के लिए, जो कि हम आज की नई पीढ़ी पता नहीं मानती उन चीज़ों के लिए नहीं, लेकिन अभी माँ बाप तो कर ही रहे हैं, खिलाते ही होंगे। तो इन चीज़ों को अगर हम फॉलो करते हैं ना, तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो सच में बहुत सही हैं जो उन्होंने वो किया था हमारे लिए, नियम बनाए थे। तो आज कल जो है हमारे यहाँ भी दीपावली को जिमीकंद सूरन बना था और बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों ये। और आजकल तो ऐसे सूरन हैं कि जो खुजलाते नहीं हैं, हालांकि मेरा ये देसी ही है लेकिन फिर भी ये खुजलाता नहीं है और ऐसे तरीके से बनाए जाते हैं दोस्तों कि खुजलाता नहीं है। तो आप लोग भी खाइए, सूरन कभी भी खाया जा सकता है, लेकिन दीपावली के दिन स्पेशली खाते हैं। हम तो पूरा साल खाते हैं, इतनी सूरन, इतना सूरन उगाते हैं कि हम पूरा साल खाते हैं। तो दोस्तों ये हमारे मिर्ची के पौधे भी तैयार हो गए जो मैं साइड में तैयार कर रही थी। इनको मुझे उखाड़ना है इन मिर्चियों को, क्योंकि ये इतनी फ्रूटिंग नहीं कर रही हैं, या हो सकता है ये पोई ने दबा लिया। पोई भी हमारे यहाँ बहुत है जो पौधों को दबाते जा रही है।
अब ये लाल भाजी को देखिए, इसके अंदर बैगन है, इसको हर हाल में उखाड़ना चाहिए मुझे, नहीं तो ये बैगन को कमज़ोर कर देगी। इसमें भी मिर्ची आ, आ, का पौधा तैयार हो रहा है और बीच में हमने धनिया भी डाल दिया था। मिर्ची अभी मैं इसका ले लूँगी। और फूल हमारे कितने सुंदर खिल रहे हैं दोस्तों। इसमें ये पिंक भी है और ये ये रेड है। तो दोस्तों फूलों का ऐसा है कि फूल किसको अच्छे नहीं लगते, लेकिन मेरी प्राथमिकता वेजिटेबल होती है, क्योंकि फूलों को हम खा नहीं सकते और फूल उगाते हैं, देखने में सुंदर लगते हैं, पूजा पाठ के लिए लगते हैं। तो फूल ज़्यादा ज़रूरत है तो हम मार्केट से भी ले सकते हैं, क्योंकि उनको खाना तो रहता नहीं है। लेकिन हम वेजिटेबल जो खाते हैं वो जहर मुक्त वेजिटेबल खाने के लिए हमें घर में वेजिटेबल उगाना चाहिए। आज कितनी बीमारियां दोस्तों हो रही हैं, आप लोगों को पता है किस तरह से लोग बीमार हो रहे हैं, हज़ारों हज़ार बीमारियां जिनका कभी नाम भी नहीं सुने होंगे, ये सब कुछ खान पान से हो रहा है। तो अगर हमारे पास थोड़ी सी भी जगह, कई लोग बोलते हैं कि अगर किसी की छोटी छत हो तो, अरे बाबा छोटी छत है तो धनिया लगा लो, पालक लगा लो, मेथी लगा लो, लाल भाजी लगा लो, थोड़े से बैगन मिर्ची और टमाटर लगा लो। कौन बोल रहा है कि आप किसान बन जाओ और छत में खेती करो? ठीक है, मेरा भी छत बड़ा है, लेकिन मेरे दो तीन छत में डिवाइड है तो मैं इसमें करती हूँ। और अभी थोड़ा सा मैंने लीफी वेजिटेबल, क्योंकि इसमें मैंने बताया था कि थोड़ी छाया भी होने लगी है। छाया मतलब कि जो बड़े बड़े पौधे हमने लगा दिए थे, केला वेला अपने से हो गया था और जिमीकंद, हल्दी, ये सब छाया कर रहे थे। तो फिर हमने लीफी वेजिटेबल के लिए अच्छी धूप चाहिए तो उसको फिर मैंने नीचे लगा दिया। तो फिर भी मैंने ऊपर भी लीफी वेजिटेबल लगाई है। तो थोड़ा थोड़ा लगा लो, मत करो खेती। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन का बटन दबा दो ताकि हमारी अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुँचती रहें। और अगर आपका कोई सवाल है, अच्छा सवाल, तो ज़रूर पूछें। मैं चाहती हूँ कि हर अपने भारत का हर अरे पूरे विश्व के सब स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और मस्त रहें। तो इसके लिए आपको थोड़ी कोशिश करनी होगी। और अगर आप ये करते हैं, गार्डनिंग करते हैं, तो आप स्वस्थ हो जाएंगे। खाना तो आपको मिलेगा ही ये बिना जहर का। आप थोड़े से एक्टिव भी तो हो जाएंगे ना, अपने पौधों को देखेंगे, छत पे चढ़ेंगे तो आपको, आप चलते फिरते रहेंगे तो शरीर में जंग नहीं लगेगा, पड़े रहेंगे तो जंग लग जाएगा। इसलिए आप लोग वेजिटेबल उगाएं, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, बाय बाय। तो दोस्तों ये दो तीन तरह की सब्जियां हमने तोड़ ली और आज के लिए हमारे लिए पर्याप्त है। थोड़ी धनिया वगैरह तोड़ना है तो हम कितनी भी तो देर तोड़ लेते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि अभी लेके जाऊं, तुरंत ताज़ा तोड़ लेते हैं। तो ये हो गई हमारी सब्जियां। अब हम चलते हैं घर में, अंदर मतलब <laughs> घर में ही हूँ। तो दोस्तों इसका अब हम निकालेंगे सीड्स। देखिए कितने सारे सीड्स इतनी छोटी जगह में ये रहते हैं।
तो ये ऐसे पैरासूट जैसे रहते हैं तो उड़, इसीलिए उड़ जाते हैं ये, इनको टाइम से तोड़ना रहता है और बाँध के रखना रहता है, नहीं तो ये सब उड़ जाते हैं। तो इस तरह से हम सारे सीड्स निकाल कर फिर आपको देखिए कितनी कम जगह में ये आपको दिखा रहे हैं। ये देखिए, तो एक्चुअली इसके सीड्स जो हैं ये हैं, बाकी ये जो पंख है ना, पंख किसी काम के नहीं होते, इस दोनों तरफ ऐसे पैरासूट जैसे रहता है और ये इसके सीड्स हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम सारे दानों को निकाल लेंगे, इसके सीड्स को निकाल लेंगे। और ये जो होता है ना, ये, ये जो पैरासूट होता है ये किसी काम का नहीं होता है, तो इसको हम हटा देंगे। हमारे काम की चीज़ें हैं ये, ये दाने, तो इनको हम एक एक करके चुन लेंगे। थोड़ा बोरिंग काम है लेकिन <laughs> करना पड़ेगा, तो इसीलिए कल मैंने नहीं तोड़ा था क्योंकि कल व्यस्त थी। तो अभी बैठ के मैं थोड़ी पी लूँ चाय, अच्छे से पी ही रही हूँ और इसके बाद इसको कर भी रही हूँ। तो ये हैं सीड्स, एकदम धान जैसे लगते हैं दोस्तों, ये देखिए। और ये है इसका पैरासूट पंख, कितना सर निकला ये देखिए। अब इसको मैं फेंक दूंगी, बस इसको ही हम रख लेंगे, फिर इसको हम उगाएंगे तब आपको बताएंगे कि इसको किस तरह से उगाना है। और इसी से ही मैं हजारों अडेनियम तैयार करती हूँ। दोस्तों अभी देखिए लेट नहीं हुआ है, पाँच चालीस हो रहे होंगे और अंधेरा हो गया। तो मैं आपको फूल नहीं दिखा पाती, तो आज मैंने रात में शूट किया, मतलब शाम को। कितने सुंदर सुंदर फूल खिले हैं, आपको मैं आज दिखा के ही मानूंगी। ये देखिए दोस्तों, इसका कलर देखिए, ये बहुत ही प्यारा है, बहुत ही सुंदर है। ये कहीं पर ख़राब हो रहा था और एकदम से इसकी डालें पूरी सूख गई थी, बस मरने वाला था। फिर इसको मैंने रिपोर्ट कर दिया साफ सफाई करके। तो आप देखिए कैसे इसमें कलियां भी आ रही हैं और कलर तो आप देखिए कितना प्यारा आया है। दोस्तों हल्का सा अंधेरा हो गया है, लेकिन मुझे आज आपको दिखाना था इसको।
तो दोस्तों हमारी वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए, हमें सराहने के लिए, हमारा हमें सपोर्ट करने के लिए आप सब लोगों का ढेर सारा आभार। Thank you, thank you so much. आप इसी तरह से हमारी वीडियो को देखते रहें, सपोर्ट करते रहें और हम नए नए कंटेंट में वीडियो डालते रहेंगे। आपकी कोई सलाह हो, नेक सलाह हो तो आप ज़रूर दें, हम ज़रूर उस सलाह को मानेंगे। और धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।